जटाधारी के फूलों से लाभ, पहचान। दोस्तों, नौजवान साथियों, भाइयों, बहनों, आज मैं एक बहुत ही सुंदर, मनमोहक, मनोहर, मन को लुभाने वाला, आकर्षित करने वाला फूल, जिसे जटाधारी फूल कहते हैं। जटाधारी के फूल कई वैरायटी के होते हैं। इसमें लाल, पीला फूल वाला होता है। जटाधारी फूल के बीज बहुत ही छोटा चमकदार होता है। जटाधारी के पौधा चार से पाँच फीट लंबा होता है। इसके पत्तों में मोर के पंख जैसा नकाशा होता है। जटाधारी के फूल में किसी प्रकार का गंध या सुगंध नहीं होता। जटाधारी के फूल की मालाएँ अति सुंदर होता है। औषधीय गुण तथा सेवन विधि। इसके पत्तों को साग अति स्वादिष्ट होता है। नंबर दो, जटाधारी के फूल के जलाकर राख दस ग्राम रखें और गाय के शुद्ध घी दस ग्राम और कपूर थोड़ा सा लेकर सभी को अच्छी तरह से मिला ले, फिर आँख में लगाएँ। आजन की तरह आँख की लाली खत्म कर देता है। नंबर तीन, पत्तों के रस दस ग्राम, कपूर दस ग्राम, गाय के घी दस ग्राम, तीनों को मिलाकर दिन में तीन बार सेवन करें, अति अर्श मिट जाता है। नंबर चार, जटाधारी के पत्तों के रस और थोड़ा सा नमक ठोड़ी में लगाने लगाएँ। यह शीत प्रकृति का होता है। नकसीर में बहुत लाभदायक होता है। जटाधारी के बीज से स्त्रियों के प्रदर रोग में प्रयोग किया जाता है। नंबर छः, जटाधारी के पत्तों के रस पीसकर सिर पर लगाने से सिर दर्द ठीक हो जाता है। दोस्तों, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और और घंटी को ज़रूर दबाएँ। मेरा मुख्य उद्देश्य है अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना। मैं संत श्री कृष्ण भगत, परसौनी, जिला सीतामढ़ी। जय हिंद, जय मिथिला, जय भारत। धन्यवाद।